हिंगनघाट में शासन की अमृत योजना अंतर्गत नए से बनाए गए जल शुद्धिकरण कुंभ क्रियान्वित करने हेतु आज महाराष्ट्र जीवन प्राधिकरण विभाग के अधिकारियों ने भेंट दी। तब पालिका के पुराने जल शुद्धिकरण कुंभ में बड़े प्रमाण में कीचड़ होने की बात पता चली, जो पालिका के जल प्रदाय विभाग का गैर जिम्मेदार काम को उजागर करने वाली बात है।
कल पुराने जलकुंभ को नवनिर्मित जलकुंभ से जोड़ने का काम करते वक्त उपरोक्त बात निर्देशन में आई। इस काम के लिए शहर की नल योजना का पानी वितरण गत दो दिन से बंद किया गया था। 23 दिसंबर से शहर में पानी वितरण पूर्वता शुरू होने की जानकारी अधिकारियों ने दी, लेकिन आम आदमी अभी भी पानी की किल्लत की वजह से संकट में है। पुराने जल शुद्धिकरण कुंभ में जमा कीचड़ नष्ट करने स्वचालित क्लैरी प्रोक्यूलेटर यंत्रणा अस्तित्व में है। इस और पालिका के जल प्रदाय विभाग यंत्रणा ने दुर्लक्ष्य किया है। इस कुंभ में करीब करीब चार फुट से ज़्यादा कीचड़ जमा है। ये कीचड़ साफ़ करने की ज़िम्मेदारी पालिका पर आ पड़ी है। आज नए जल शुद्धिकरण कुंभ उसी प्रकार पुराने जल शुद्धिकरण कुंभ को जोड़ने के काम को करने महाराष्ट्र जीवन प्राधिकरण के कार्यकारी अभियंता चंद्रिका पुरे ने भेंट दी। तब उक्त प्रकार सामने आया। चंद्रिका पुरे को इस बारे में पूछने पर ये पालिका के जल प्रदाय विभाग से संबंधित मामला होने की बात बताई। हमारे प्रतिनिधि ने पालिका के जल प्रदाय विभाग के अभियंता दिनेश तपासे से संपर्क करने पर उनसे संपर्क हो नहीं सका। हिंगनघाट से INBCN news के लिए रवि योनौरकर की रिपोर्ट।